नसकर दोस्तों स्वागेत आपका दफ एक्ट आई में आज हम इमाचल परदेश में पहुंचे हुए हैं यहाँ पे बहुद आए हुए हैं क्योंकि आज यहाँ पे डेरा सच्छा सवदह के और से एक सथसंग लगाया गया तू जानते हैं उन लोगंगर से मिलके क्यों आए है यहां पर किया है अपका नाम रित्तु इन्स अनिकितने समय से जुड़े हैं धरी से हम सेवेंध से लुक्लास में पढ़ती थी तो मैं यहां आई थी हीमाच्छल परदेश चेचिया नगरी तब से मैंने नाम लिया था और तब ही से हम जूड़े हैं आज आप यहां पर हिमाच्छी परदेश में क्यों आए हम हमें अच्छा लगता है यहां पर आना शुरू से जूड़े हैं और चल रहे हैं तब ही से अपने बच्चों को भी एगी कोशिश करते हैं कि बुराईयों से किस तरह की शिक्षा दी जाती है डेरे में यही कि जहां तक हो सके दूसरों का भला करो मदद करो दूसरों की कहीं किसी का एक्सिजेंट है उसकी हैल्प करो उसे हॉस्पीटल तक लेके जाओ और जैसे आजकल गर्मी बहुत जादा है तो पशुपक्षियों के लिए दाना और पानी बगेरा का इंतिजाम अपनी च्छतों पर करते हैं बहुत सारे ऐसे कारेया हैं जो अच्छे बहुत अच्छे चलाई है डेरा सच्चा सोधर में कौन से धर्म को मानते हैं सबी धर्मों को मानते हैं कोई ऐसा नहीं है कि कोई अलग से धर्म है पुछ उसमें 1 प्रसंट भी सच्चाई नहीं है क्योंकि हम तो देखते आ रहे हैं अब भी जा रहे हैं कुछ आसा हमें तो देखने के लिए कुछ दिखानी हैं बाकी हम तो मानते नहीं हैं सिर्कार से में हम क्या पील करना चाहिए यही कि जो जूट एलजाम लगाए गए है उन्हें जल्दी जल्दी हटाया जाए और उन्हें बाइज़त बरी किया जाए बहुत बहुत शुक्रे है में आपका जैसे कि उन्हें बताया बच्पन से 1,5-1,7-7,7 से जुड़े हुए है और उन्हें उन्हें कुछ भी हम पर नहीं देखा है जैसा कि इलजाम जो गुरुजी पर लगाए जारे है जो मीडिया में दिखाए जारे है वैसे उन्हें हम पर कुछ भी नहीं देखा subscribe to our channel and press the bell icon